दोस्तों नमस्ते, आप सभी का स्वागत है। आज राजभाषा हिंदी के बारे में हम कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, भारत में विभिन्न प्रकार की भाषाएं बोली जाती है, लेकिन हिंदी ऐसी भाषा है जो सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाती है। अंग्रेज लेखक कार्लाइल ने एक बार शेक्सपियर को श्रद्धांजलि देते हुए कहा था, हे शेक्सपियर, आप धन्य हैं, आपके द्वारा बनाई गई भाषा को हिंदुस्तान जैसा विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक राष्ट्र स्वीकार कर रहा है तथा अपनी मातृभाषा को तिलांजलि दे रहा है। इसलिए मैं आज आपको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। भारत की तो अपनी कोई, कोई राष्ट्रभाषा है ही नहीं। विश्व के लोकतांत्रिक देशों में भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जहाँ एक विदेशी भाषा को राष्ट्रभाषा के सम्मान सम्मानित किया जाता है। भाषाई आत्महत्या का उदाहरण अन्यत्र कहीं ढूंढने पर नहीं मिलेगा। और आगे कार्लाइल कहते हैं, कार्लाइल ने यह बात हिंदी को लेकर कई दशकों पहले कही थी, लेकिन आज भी उनकी यह बात हमें ज़्यादा प्रासंगिक तो लगती है और सही भी लगती है। हम अपने बच्चों को शुरू से ही अंग्रेजी माहौल में डालना चाहते हैं और इसीलिए हम कभी सोचते ही नहीं, बिना सोचे समझे अंग्रेजी नामों पर खुले स्कूलों में उन्हें जबरन ढकेल देते हैं। ऐसे में हिंदी की अस्मिता बचाने के लिए हम कहाँ प्रयास कोई कर रहे हैं। आज जब देश के कई जगहों पर हिंदी दिवस मनाया जा रहा है, इस अवसर पर एक बार फिर हम लोग हिंदी की खोई हुई गरिमा को वापस लाने तथा राष्ट्रभाषा के रूप में उसे स्वीकार करने की बात पर कुछ बुद्धिजीवी बुद्धिजीवियों का विचार प्रस्तुत करते हैं। राष्ट्रभाषा का विकास करने के लिए देश की एक भाषा को विकसित करने के लिए दृढ़ता एवं संकल्प की आवश्यकता होती है। राष्ट्र के विकास के लिए जिस दृढ़ता और संकल्प की आवश्यकता होती है, उसका भारत में अभाव नजर आता है और इसी अभाव के कारण देश कमज़ोर होता है और हिंदी का विकास न होना इसी अभाव को दर्शाता है। अगर यही स्थिति आगे भी चलती रही तो हिंदी की भी हालत वही होगी जो ब्रज भाषा और संस्कृत जैसी हो गई थी। अभिव्यक्ति का माध्यम कमज़ोर होने से मनुष्य व देश भी कमज़ोर होता है। जितनी भौतिक सुविधाएं और बुनियादी सुविधाएं चाहिए, लेकिन दुनिया को जब हम खूबसूरत बनाने की बात करते हैं उसमें उसकी भाषा भी आती है। अपनी भाषा की प्रवृत्ति व स्वभाव की रक्षा करना हम लोगों का कर्तव्य होना चाहिए। आज हिंदी को इसकी ज़रूरत है। ऐसा होने पर ही हम उसकी गरिमा को पुनर्स्थापित कर सकते हैं और इसीलिए दृढ़ता एवं संकल्प के बिना हम अपने भाषा का विकास नहीं कर सकते। साथ साथ में हम हमारे इसमें निस्वार्थ सेवा का भाव भी होना चाहिए। हम हिंदी दिवस के अवसर पर खूब बातें करते हैं, लेकिन फिर भी अंग्रेजी ही हमारी भाषा बन जाती है और यह ना तो राष्ट्र के लिए और ना ही समाज के लिए शुभ संकेत है। और हिंदी हमारी सिर्फ भाषा ही नहीं बल्कि हमारा संस्कार भी है। आज बच्चे जब अंग्रेजी भाषा सीख रहे हैं तो उनका संस्कार भी अंग्रेजियत वाला हो रहा है। राष्ट्रभाषा हिंदी की उन्नति के लिए यह आवश्यक है कि हिंदी भाषियों में, विशेष रूप से उन लोगों में जो दायित्वपूर्ण पदों पर है, उनमें निस्वार्थ सेवा का भाव प्रबल हो। मतलब जो हिंदी साहित्य का निर्माण कर रहे, हिंदी भाषाओं जिनकी मातृभाषा है या हिंदी भाषाओं पर जिनकी मजबूती है, उन लोगों को सहयोग योगदान देना बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। राष्ट्रभाषा के माध्यम से भी विकास किया जा सकता है। कोई देश अपनी राष्ट्रभाषा के माध्यम से ही विकास कर सकता है, ये विभिन्न देशों के उदाहरण से हम सीख सकते हैं। इसका उदाहरण हम देखते हैं कि चीन, रूस, जापान से ले सकते हैं। इन देशों ने अपनी भा अपने देश की जो भाषा है उसी का इस्तेमाल करते हुए तरक्की की ओर चले हैं। इन देशों ने अपनी मातृभाषा को अपना मातृभाषा को अपना कर ही अपनी प्रगति की है। लेकिन भारत जैसे देश, इतना बड़ा विशाल देश है जो अपनी मातृभाषा को त्याग कर विदेशी भाषा को अंगीकार कर रहा है, ये कितना सही है कितना गलत है, यह आने वाला समय ही बता सकता है। इससे सही मायनों में देश का विकास नहीं हो सकता। दुनिया भर की अगर हम बात करेंगे तो जितनी भी भाषा होती है उसमें से चौथी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली हिंदी भाषा है। और हर वर्ष इस इस साल भी हम चौदह सितंबर को देश भर में हिंदी दिवस मनाते हैं। कई देशों में बोली जाने वाली यह भाषा सबसे प्राचीन भाषाओं में से एक है, जिसे भारत की राष्ट्रभाषा मतलब नेशनल लैंग्वेज के तौर पर भी जाना जाता है। और एक अध्ययन की माने तो दुनिया भर में चौथी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली यह भाषा है। विश्व हिंदी दिवस भी मनाया जाता है। जिस तरह से हम भारत में राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं, वैसे ही दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और वह विश्व हिंदी दिवस प्रति वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। और इसका उद्देश्य यह है कि हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता पैदा करना तथा हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना। विदेश में बहुत सारे अपने देश लोग होते हैं जो हिंदी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। भारत के दूतावास इस इस दिन को विशेष रूप से भी मनाते हैं। सभी सरकारी कार्यालयों में विभिन्न विषयों पर हिंदी में व्याख्यान आयोजित किए जाते हैं। विश्व में हिंदी का विकास करने और इससे प्रचारित प्रसारित करने के उद्देश्य से विश्व हिंदी सम्मेलनों की शुरुआत की गई है और प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित हुआ था। इसीलिए इस दिन को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस का उद्देश्य देखिए कि पहली बात है विश्व हिंदी दिवस पर हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता पैदा करना। दूसरी बात है हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में पेश करना। तीसरी बात है हिंदी के लिए वातावरण निर्माण करना। चौथी बात है हिंदी के प्रति अनुराग पैदा करना है। पांचवा, हिंदी की दशा के लिए जागरूकता पैदा करना, हिंदी को विश्व भाषा के रूप में प्रस्तुत करना, ये सभी विश्व विश्व हिंदी दिवस मनाने का एक उद्देश्य होता है। हम बात करते हैं कि विश्व हिंदी दिवस कब से और क्यों मनाया जाता है। तो भारत के पूर्व प्रधान प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 10 जनवरी 2006 को प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी और उसके बाद से भारतीय विदेश मंत्रालय ने विदेश में 10 जनवरी 2006 को पहली बार विश्व हिंदी दिवस मनाया था। राष्ट्रभाषा हिंदी ही क्यों? क्योंकि ये भी हमारे सामने प्रश्न निर्माण होता है। तो हिंदी विश्व की एक प्रमुख भाषा है, ये हम देख चुके हैं और जिसे भारत की राष्ट्रभाषा के तौर पर भी जाना जाता है। हिंदी संवैधानिक रूप से भारत की राजभाषा के साथ साथ भारत की सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है और यही कारण है कि इसका चयन राष्ट्रभाषा के तौर पर करने का विचार किया गया। एथनोलॉग इनके सर्वे के अनुसार माने तो हिंदी विश्व की चौथे सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा के रूप में उभर रही है। इसे विश्व आर्थिक मंच की गणना के बाद विश्व की 10 शक्तिशाली भाषाओं में से एक माना जाता है। दरअसल अगर हम बात करेंगे हिंदी को पूरे भारत के विभिन्न राज्यों में शुरू से बोला जाता रहा। आपको यह जानकर खुशी होगी कि कई देशों में तो बोला ही जाता है, लेकिन अबू धाबी जो देश है इसे विशेष रूप से न्यायालय की न्यायालय द्वारा तीसरी भाषा के रूप में मान्यता मिली है, जिस जो अबू धाबी देश है।
चौदह सितंबर को ही हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस हर साल चौदह सितंबर को मनाया जाता है और दरअसल वर्ष उन्नीस सौ उनचास में आज ही के दिन संविधान सभा ने एक मत होकर इसे भारत की राजभाषा के तौर पर स्वीकार किया था। इसी महत्वपूर्ण निर्णय के बाद यह तय किया गया था कि इसे हर क्षेत्र में प्रसारित किया जाएगा और इसीलिए हम 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं। हिंदी दिवस से कुछ जुड़े तथ्य हैं, जैसे राष्ट्रभाषा प्रचार समिति जो वर्धा में स्थित है, इनके अनुरोध पर हिंदी को वर्ष उन्नीस सौ तिरपन से पूरे भारत में लागू किया गया, जिसके बाद से ही 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के तौर पर मनाया जाता है। हिंदी दिवस मनाने के पीछे दूसरा भी तथ्य है, जैसे कि हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के लिए एक लंबी लड़ाई लड़े हैं, वो है राजेंद्र सिंह। इनका पचासवां जन्म दिवस 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को था और जिस दिन हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा स्वीकार किया गया और कहा जाता है कि उन्होंने इस राष्ट्रभाषा के तौर पर स्थापित करवाने के लिए काका मैथिली शरण गुप्त, कालेलकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सेठ गोविंद दास जैसे कई साहित्यकारों को साथ लेकर भरपूर प्रयास किया, तो इसीलिए भी हिंदी दिवस मनाया जाता है। भारत की राजभाषा के रूप में हिंदी की बात करते हैं तो संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकार किया गया। इसके बाद संविधान में अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक राजभाषा के संबंध में व्यवस्था की गई। इसकी स्मृति को ताज़ा रखने के लिए 14 सितंबर का दिन प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आपके जानकारी के लिए बताते हैं कि भारतीय संविधान में राष्ट्रभाषा का कहीं उल्लेख नहीं है और इसीलिए हम इसको केवल राजभाषा कहते हैं, राष्ट्रभाषा नहीं कहते। संविधान की धारा तीन सौ तिरालीस एक के अनुसार भारतीय संघ की राजभाषा हिंदी एवं उसकी लिपि रहेगी देवनागरी और संघ के राजकीय प्रयोजनों प्रयोजनों के लिए प्रयुक्त अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप अर्थात वन टू थ्री आदि है। किंतु इसके साथ संविधान में यह भी व्यवस्था की गई कि संघ के कार्यकारी, न्यायिक और वैधानिक प्रयोजनों के लिए उन्नीस सौ पैंसठ तक अंग्रेजी का प्रयोग जारी रहे। तथापि यह प्रावधान किया गया था कि उक्त वक्त अवधि के दौरान भी राष्ट्रपति कतिपय विशिष्ट प्रयोजनों के लिए हिंदी के प्रयोग का प्राधिकार दे सकते हैं और संसद का कार्य हिंदी में या अंग्रेजी में किया जा सकता है, परंतु राज्यसभा के सभापति महोदय या लोकसभा के अध्यक्ष महोदय विशेष परिस्थिति में सदन के किसी सदस्य को अपनी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने की अनुमति दे सकते हैं। यह प्रावधान संविधान का अनुच्छेद 120 में किया गया है। इन प्रयोजनों के लिए केवल हिंदी का प्रयोग किया जाना है, किन के लिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं का प्रयोग आवश्यक है और किन कार्यों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाना है। यह राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर।
और उनके अंतर्गत समय समय पर राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय की ओर से जारी किए गए निर्देशों द्वारा निर्धारित किया गया है। तो इस प्रकार से भारत की राजभाषा के रूप में हिंदी को मान्यता मिलती। हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किए जाने का औचित्य भी देखिए। यद्यपि भारत एक बहुभाषी देश है, यहाँ विभिन्न प्रकार की भाषा बोली जाती है, बहुत लंबे काल से हिंदी का कोई उसका कोई स्वरूप उसके बहुत बड़े भाग पर संपर्क भाषा के रूप में प्रयुक्त होता था। और भक्ति काल की अगर बात करेंगे तो उत्तर से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक अनेक संतों ने हिंदी में अपनी रचनाएं की, उन्होंने भी महत्वपूर्ण योगदान दिया हिंदी भाषा का विकास करने के लिए। और आगे जाकर स्वतंत्रता आंदोलन में भी हिंदी पत्रकारिता ने एक महान भूमिका अदा की थी। जैसे राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, सुब्रमण्यम भारती जैसे अनेक दिग्गज लोगों ने हिंदी को राष्ट्रभाषा के पद पर प्रतिष्ठित करने का सपना देखा था। और महात्मा गांधी ने 1917 में भरूच में गुजरात शिक्षक सम्मेलन में अपने अध्यक्षीय भाषण में राष्ट्रभाषा की आवश्यकता पर बल देते हुए उन्होंने ये समझाया कि भारतीय भाषाओं में केवल हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसे राष्ट्रभाषा के रूप में मनाया जा सकता है, क्योंकि यह अधिकांश भारतीयों द्वारा बोली जाती है। यह समस्त भारत में आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक संपर्क माध्यम के रूप में भी प्रयोग करने के लिए सक्षम है तथा इसे सारे देश के लिए सीखना आवश्यक है। यह महात्मा गांधी ने 1917 में इसका प्रतिपादन किया था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने राजभाषा के निम्नलिखित जैसे लक्षण बताए थे। उन लक्षण लक्षण हिंदी भाषा में मौजूद है, जैसे कि प्रयोग करने वालों के लिए वह भाषा सरल होनी चाहिए, तो हिंदी भाषा सरल है। दूसरी बात है, उस भाषा के द्वारा भारतवर्ष का आपसी धार्मिक, आर्थिक और राजनीतिक व्यवहार हो सके ऐसी परिस्थिति होनी चाहिए। तीसरी बात है, जरूरी है कि भारतवर्ष के बहुत से लोग उस भाषा को बोलते हो। चौथी बात है, राष्ट्र के लिए वह भाषा आसान होनी चाहिए। पांचवी बात है, उस भाषा का विचार करते समय किसी क्षणिक या अल्पस्थायी स्थिति पर जोर नहीं देना चाहिए, क्योंकि हमको लंबा सोचना है। भारत के संदर्भ में अगर हम देखेंगे तो इन लक्षणों पर हिंदी भाषा बिल्कुल खरी उतरती है और वह सटीक नजर आती है, और इसीलिए भारत में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया जाता है। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस संघ, ये संघ की राजभाषा है। अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के अनुसार तो संघ की राजभाषा हिंदी और देवनागरी लिपि होगी। यह भारतीय संविधान में प्रावधान रखे गए हैं। संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग में होने वाले जो अंक का रूप है, भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। खंड एक में किसी बात के होते हुए भी इस संविधान के प्रारंभ से ही पंद्रह वर्ष की अवधि तक संघ के उन सभी शासकीय प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी भाषा का प्रयोग किया जाता रहेगा, जिनके लिए उसका ऐसे प्रारंभ से ठीक पहले प्रयोग किया जा, जा रहा था। परंतु राष्ट्रपति उक्त अवधि के दौरान आदेश द्वारा संघ के शासकीय प्रयोजनों में से किसी के लिए अंग्रेजी भाषा के अतिरिक्त हिंदी भाषा का और भारतीय अंकों के अंतर्राष्ट्रीय रूप के अतिरिक्त देवनागरी रूप का प्रयोग प्राधिकृत कर सकते हैं। और इस अनुच्छेद में किसी बात के होते हुए भी संसद उक्त पंद्रह वर्ष की अवधि के पश्चात विधि द्वारा अंग्रेजी भाषा का या अंकों के देवनागरी रूप का ऐसे प्रयोजनों के लिए प्रयोग उपबंधित कर सकेगी।
जो ऐसी विधि में विनिर्दिष्ट किए गए हैं। तो इस प्रकार से अनुच्छेद तीन में भारतीय हिंदी राजभाषा के बारे में प्रावधान रखे गए हैं। अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं, जैसे संघ का यह कर्तव्य होगा कि हिंदी भाषा का प्रसार बढ़ाया जाए, उसका विकास किया जाए, जिससे भारत की सामाजिक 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 संस्कृति के सभी तत्वों की अभिव्यक्ति का माध्यम बन सके। उसकी प्रकृति में हस्तक्षेप किए बिना हिंदुस्तानी में और आठवीं अनुसूची में विनिर्दिष्ट भारत की अन्य भाषाओं में प्रयुक्त रूप, शैली और पदों को आत्मसात करते हुए जहां आवश्यक या वांछनीय हो वहां उसके शब्द भंडार के लिए मुख्यतः संस्कृत से और गौणता अन्य भाषाओं से शब्द ग्रहण करते हुए उसकी समृद्धि सुनिश्चित करें। यह अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में हिंदी भाषा के विकास के लिए प्रावधान किए गए हैं। राजभाषा अधिनियम उन्नीस में किया गया है, जो अधिनियम में ये कहा गया है कि केंद्रीय सरकार द्वारा राज्यों से पत्राचार में अंग्रेजी के प्रयोग को उसी स्थिति में समाप्त किया जाएगा जब सभी अहिंदी भाषी राज्यों के विधानमंडल इसकी समाप्ति के लिए संकल्प पारित कर दे और उन संकल्पों पर विचार करके संसद के दोनों सदन उसी प्रकार के संकल्प पारित करें। अधिनियम में यह भी कहा गया है कि अंतराल की अवधि में कुछ विशिष्ट प्रयोजनों के लिए केवल हिंदी का प्रयोग किया जाए और कुछ अन्य प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी और हिंदी दोनों का प्रयोग किया जाए। और सन उन्नीस सौ छिहत्तर में राजभाषा नियम बनाए गए। इसमें उन्नीस सौ सतासी, दो हज़ार सात, दो हज़ार ग्यारह में कुछ संशोधन भी किए गए हैं। राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ की बात करते हैं तो भारतीय संसद के दोनों सदनों में जैसे राज्यसभा और लोकसभा में उन्नीस सौ अड़सठ में राज्य भाषा संकल्प के नाम से निम्नलिखित संकल्प लिया गया है। जैसे कि पहली बात है, संविधान के जबकि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी रहेगी और उसके अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन के अनुसार हिंदी भाषा का प्रसार, वृद्धि करना और उसका विकास करना ताकि वह भारत की सामाजिक संस्कृति के सब तत्वों की अभिव्यक्ति का माध्यम बन सके, ये हम दे चुक, देख चुके हैं। यह सभा ये भी संकल्प करती है कि हिंदी के प्रसार एवं विकास की गति बढ़ाने तथा संघ के विभिन्न राजकीय प्रयोजनों के लिए उत्तरोत्तर इसके प्रयोग हेतु भारत सरकार द्वारा एक अधिक गहन एवं व्यापक कार्यक्रम तैयार किया जाएगा और उसे कार्यान्वित भी किया जाएगा और किए जाने वाले उपायों एवं किए जाने वाली प्रगति का की विस्तृत वार्षिक मूल्यांकन रिपोर्ट संसद की दोनों सभाओं के पटल पर रखी जाएगी और सब राज्य सरकारों को भी भेजी जाएगी। दूसरी बात है, जबकि संविधान का संविधान की आठवीं अनुसूची में हिंदी के अतिरिक्त भारत की 22 मुख्य भाषाओं का भी उल्लेख किया गया है। देश की शैक्षणिक एवं सांस्कृतिक उन्नति के लिए यह आवश्यक है कि इन भाषाओं के पूर्ण विकास हेतु सामूहिक उपाय किए जाने चाहिए। और यह सभा यह भी संकल्प करती है कि हिंदी के साथ साथ इन सभी भाषाओं के विकास, समन्वित विकास हेतु भारत सरकार द्वारा राज्य सरकारों के सहयोग से एक कार्यक्रम भी तैयार किया करेगा और उसे कार्यान्वित भी किया जाएगा ताकि शीघ्र समृद्ध ही समृद्ध हो और आधुनिक ज्ञान के संचार का प्रभावी माध्यम बन सके।
तीसरी बात है, जबकि एकता की भावना के संवर्धन तथा देश के विभिन्न भागों में जनता में संचार की सुविधा हेतु यह आवश्यक है कि भारत सरकार द्वारा राज्य सरकारों के परामर्श से तैयार किए गए त्रिभाषा सूत्र का को सभी राज्यों में पूर्णतया कार्यान्वित करने के लिए प्रभावी किया जाना चाहिए। सभा में यह भी संकल्प किया गया है कि हिंदी भाषी क्षेत्रों में हिंदी तथा अंग्रेजी के अतिरिक्त एक आधुनिक भारतीय भाषा के दक्ष के दक्षिण भारत की भाषाओं में से किसी एक को तरजीह देते हुए और अहिंदी भाषी क्षेत्रों में प्रादेशिक भाषाओं और अंग्रेजी के साथ साथ हिंदी के अध्ययन के लिए उस सूत्र के अनुसार प्रबंध किया जाना चाहिए। चौथी बात यह है कि जबकि यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि संघ की लोक सेवाओं के विषय में देश के विभिन्न भागों के लोगों को न्यायोचित दावों और हितों का पूर्ण परित्राण किया जाना चाहिए। सभा में यह भी संकल्प संकल्प किया गया है कि उन विशेष सेवाओं अतः अथवा पदों को छोड़कर जिनके लिए ऐसी किसी सेवा अथवा पद के कर्तव्यों के संतोषजनक निष्पादन हेतु केवल अंग्रेजी अथवा केवल हिंदी अथवा दोनों जैसी स्थिति को, को हो का उच्च स्तर का ज्ञान आवश्यक समझा जाए और संघ सेवाओं अथवा पदों के लिए भर्ती करने हेतु उम्मीदवारों का चयन के समय हिंदी अथवा अंग्रेजी में से किसी एक का ज्ञान अनिवार्यता होगा। किसी और भी कहा गया है कि ख की परीक्षाओं की भावी योजना प्रक्रिया संबंधी पहलू एवं समय के विषय में संघ लोक सेवा आयोग के विचार जानने के पश्चात अखिल भारतीय एवं उच्चतर केंद्रीय सेवाओं के संबंधी परीक्षाओं के लिए संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित सभी भाषाओं तथा अंग्रेजी को वैकल्पिक माध्यम के रूप में रखने की अनुमति होगी। हम बात देखते हैं कि हिंदी भाषा, उसका इतिहास थोड़ा सा नज़र डालते हैं। 1918 में गांधी जी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में हिंदी भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने को कहा था और इसी इससे गांधी जी ने जनमानस की भाषा भी कहा था। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में स्वतंत्र भारत की राष्ट्रभाषा के प्रश्न पर 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को काफ़ी विचार विमर्श के बाद यह निर्णय लिया गया, जो भारतीय संविधान के भाग 17 के अध्याय की अध्याय सत्रह के अध्याय का अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक के इस प्रकार वर्णित है, जैसे संघ की राष्ट्रभाषा मतलब केंद्र सरकार की राष्ट्रभाषा हिंदी और लिपि देवनाग देवनागरी होगी। संघ के राजकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय होगा और यह निर्णय 14 सितंबर को लिया गया। इसी दिन हिंदी के मूर्धन्य साहित्यकार साहित्यकार व्यवहार राजेंद्र सिंह का पचासवां जन्मदिन था और इसी कारण हिंदी दिवस के लिए इस दिन को सर्वश्रेष्ठ माना गया था। हालांकि जब राष्ट्रभाषा के रूप में इसे चुना गया और लागू किया गया तो गैर हिंदी भाषी राज्य के लोग इसका विरोध करने लगे और अंग्रेजी को भी राजभाषा का दर्जा देना पड़ा। इसी कारण हिंदी में भी अंग्रेजी भाषा का प्रभाव पड़ने लगा और इसीलिए 22 भाषाओं में से हिंदी एक भाषा समझी जाती है। जब हिंदी दिवस या हिंदी दिवस के दौरान कुछ कार्यक्रम को भी आयोजित किया जाता है तो हिंदी दिवस के दौरान कई कार्यक्रम होते हैं। जैसे इस दिन छात्र छात्राओं को हिंदी के प्रति सम्मान और दैनिक व्यवहार में हिंदी के उपयोग करने आदि की शिक्षा दी जाती है, जिससे हिंदी निबंध लेखन, वाद विवाद, हिंदी टंकन प्रतियोगिता आदि होता है। हिंदी दिवस पर हिंदी के प्रति लोगों को प्रेरित करने हेतु भाषा सम्मान की शुरुआत की गई है और यह सम्मान प्रतिवर्ष देश के ऐसे व्यक्तित्व को दिया जाएगा जिससे जन जन में हिंदी भाषा के प्रयोग एवं उत्थान के लिए विशेष योगदान दिया है। इसके लिए सम्मान स्वरूप एक लाख रुपए, एक लाख एक हजार रुपये दिए जाते हैं। हिंदी में निबंध लेखन प्रतियोगिता के द्वारा कई जगह पर हिंदी भाषा के विकास एवं विस्तार हेतु कई सुझाव भी प्राप्त किए जाते हैं, लेकिन अगले दिन हिंदी सभी हिंदी भाषा को भूल जाते हैं। यह हमारे शोकांतिका है। हिंदी भाषा को कुछ और दिन याद रखे, इस कारण राष्ट्रभाषा सप्ताह का भी आयोजन किया जाता है, जिससे यह कम से कम वर्ष में सप्ताह के लिए तो रहती है। जैसे यहाँ हिंदी निबंध लेखन, वाद विवाद स्पर्धा, विचार गोष्ठी, काव्य गोष्ठी, श्रुत लेखन प्रतियोगिता, हिंदी टंकन प्रतियोगिता, कवि सम्मेलन, पुरस्कार समारोह, राजभाषा सप्ताह, इस प्रकार के कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। इसका फलित, इसका उत्पादक हम देखेंगे, इसका नतीजा हम देखेंगे। बोलने वालों की संख्या के अनुसार अंग्रेजी और चीनी भाषा के बाद हिंदी भाषा पूरे विश्व में तीसरी सबसे बड़ी भाषा नजर आती है, लेकिन उसे अच्छी तरह से समझने, पढ़ने और लिखने वालों में यह संख्या बहुत ही कम होती है और यह भी कम होती जा रही है। इसके साथ ही हिंदी भाषा पर अंग्रेजी शब्दों का भी बहुत अधिक प्रभाव हुआ है और कई शब्द प्रचलन से हट भी गए हैं और अंग्रेजी के शब्द से उसकी जगह ले ली है, जिससे भविष्य में भाषा के विलुप्त होने की भी संभावना अधिक बढ़ गई है। इस कारण ऐसे लोग जो हिंदी का ज्ञान रखते हैं या हिंदी भाषा जानते हैं, उन्हें हिंदी के प्रति अपने कर्तव्य का बोध करवाने के लिए इस दिन को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिससे वे सभी अपने कर्तव्य का पालन करें और हिंदी भाषा का भविष्य में विलुप्त होने से बचाया जा सके। लेकिन लोग और सरकार दोनों ही इसके लिए उदासीन दिखते हैं। हिंदी तो अपने घर में ही दासी के रूप में रहती है। हिंदी को आज तक समय आज तक संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं बनाया जा सका। इससे विडंबना ही कहेंगे कि योग को 177 देशों का समर्थन मिला, लेकिन हिंदी के लिए एक सौ उनतीस देशों का समर्थन क्या नहीं जुटाया जा सकता? इससे ऐसे हालात आ गए हैं कि हिंदी दिवस के दिन भी कई लोग ट्विटर पर हिंदी में बोलो जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ता है। अमर उजाला ने भी लोगों से विनती की है कि कम से कम हिंदी दिवस के अवसर पर हिंदी में ट्वीट करें।
हिंदी दिवस मनाने का एक और उद्देश्य है कि वर्ष में एक दिन इस बात से लोगों को रूबरू करना है कि जब तक हिंद, वे हिंदी का उपयोग पूरी तरह से नहीं करेंगे तब तक हिंदी भाषा का विकास नहीं हो सकता। इस एक दिन भी सभी सरकारी कार्यालयों में अंग्रेजी के स्थान पर हिंदी का उपयोग करने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा जो वर्ष भर हिंदी में अच्छे विकास कार्य करता है और अपने कार्य में हिंदी का अच्छी तरह से उपयोग करता है उसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया जाता है। कई लोग अपने सामान्य बोलचाल में भी अंग्रेजी भाषा के शब्दों का या अंग्रेजी का उपयोग करते हैं, जिससे धीरे-धीरे हिंदी के अस्तित्व को ये खतरा पहुंच रहा है। यहाँ तक कि वाराणसी में स्थित दुनिया में सबसे बड़ी हिंदी संस्था है जो आज बहुत ही खस्ता हाल में है। इस कारण इस दिन उन सभी से निवेदन किया जाता है कि वे अपने बोलचाल की भाषा में भी हिंदी का ही उपयोग करें। इसके अलावा लोगों को अपने विचार आदि को हिंदी में लिखने के लिए ही कहा जाए, क्योंकि हिंदी भाषा में लिखने हेतु बहुत ही कम उपकरण के बारे में लोगों को पता है। इस कारण इस हिंदी भाषा में लिखने, जांच करने और शब्दकोश के बारे में जानकारी दी जाती है। हिंदी भाषा के विकास के लिए कुछ लोगों के द्वारा कार्य करने से कोई खास लाभ नहीं होगा। इससे इसके लिए सभी को एकजुट होकर हिंदी के विकास को नए आयाम तक पहुंचाना होगा। हिंदी भाषा के विकास और विलुप्त होने से बचाने के लिए यह अनिवार्य कदम उठाना होगा। राजभाषा सप्ताह की हम बात करते हैं तो राजभाषा, राष्ट्रभाषा सप्ताह या, या हिंदी सप्ताह जिसको हम बोलते हैं, यह 14 सितंबर को हिंदी दिवस से एक सप्ताह के लिए मनाया जाता है और इसे पूरे सप्ताह अलग-अलग प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाता है और यह आयोजन विद्यालय और कार्यालय दोनों में ही किया जाता है। और इसका मूल उद्देश्य यह है कि हिंदी भाषा के लिए विकास की भावना लोगों में केवल हिंदी दिवस तक ही सीमित नहीं रहे, तो उससे और अधिक बढ़ाना चाहिए। इन दिनों, इन सातों दिनों में लोगों को निबंध लेखन आदि के द्वारा हिंदी भाषा के विकास और उसके उपयोग के लाभ और न उपयोग करने पर हानि के बारे में भी समझाया जाता है। ये हो गया हिंदी राजभाषा सप्ताह का महत्व। कुछ पुरस्कार भी दिए जाते हैं, जैसे कि हिंदी दिवस पर हिंदी के प्रति लोगों को उत्साहित करने, उनको जागरूक करने हेतु पुरस्कार समारोह भी आयोजित किया जाता है, जिसमें जिसमें कार्य के दौरान अच्छी हिंदी का उपयोग करने वालों को यह पुरस्कार भी दिया जाता है। यह पहले राजनेताओं के नाम पर था, लेकिन बाद में उसमें बदलकर राष्ट्रभाषा कीर्ति पुरस्कार और राष्ट्रभाषा गौरव पुरस्कार कर दिया गया है। और राष्ट्रभाषा गौरव पुरस्कार लोगों को दिया जाता है, तो राष्ट्रभाषा कीर्ति पुरस्कार किसी विभाग, समिति जैसी संस्था को दिया जाता है। राजभाषा गौरव पुरस्कार की बात करते हैं तो यह पुरस्कार तकनीकी या विज्ञान के विषय पर लिखने वाले किसी भी भारतीय नागरिक को दिया जाता है। इसमें जो इनाम है दस हज़ार से लेकर दो लाख रुपए के तेरह पुरस्कार होते हैं। इसमें प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने वालों को दो लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार प्राप्त करने वालों को डेढ़ लाख रुपए और तृतीय पुरस्कार प्राप्त करने वालों को पचहत्तर हज़ार रुपये पचहत्तर हज़ार रुपये दिया जाता है। साथ ही दस लोगों को प्रोत्साहन के रूप में पुरस्कार के रूप में दस दस हज़ार रुपये प्रदान किए जाते हैं। पुरस्कार प्राप्त सभी लोगों को स्मृति चिन्ह भी दिया जाता है। इसका मूल उद्देश्य यही है कि तकनीकी और विज्ञान के क्षेत्र में हिंदी भाषा को आगे बढ़ाना है। राजभाषा कीर्ति पुरस्कार की बात कर रहे हैं। इस पुरस्कार योजना के तहत कुल उनतालीस पुरस्कार दिए जाते हैं और यह पुरस्कार किसी समिति, विभाग, मंडल जैसे संस्थाओं को उनके द्वारा दिए हिंदी में किए गए श्रेष्ठ कार्यों के लिए दिया जाता है। और इसका मूल उद्देश्य यह है कि सरकारी कार्यों में हिंदी भाषा का उपयोग करने से उनको प्रेरित करना है। भाई, आलोचना भी की जाती है कि जैसे कई हिंदी लेखक और हिंदी भाषा जानने वालों का कहना है कि हिंदी दिवस केवल सरकारी कार्य की तरह है, जिसे एक केवल एक दिन के लिए मना दिया जाएगा, जाता है और बाद में भूल जाते हैं। इससे हिंदी भाषा का कोई विकास भी होने वाला नहीं है, बल्कि इससे हिंदी भाषा को हानि होती है। कई लोग हिंदी दिवस समारोह में भी अंग्रेजी भाषा में लिखकर लोगों का स्वागत करते हैं। सरकार इसे केवल यह दिखाने के लिए चलाती है कि वह हिंदी भाषा के विकास हेतु कार्य कर रही है। स्वयं सरकारी कर्मचारी भी हिंदी के स्थान पर अंग्रेजी में कार्य करते नजर आते हैं। लेकिन कुछ लोगों की सोच ये भी है कि विधि विविध कारण बताकर हिंदी दिवस मनाने का विरोध करने और मजाक उड़ाने वाले यह चाहते हैं कि हिंदी के प्रति रही सही अपनत्व की भावना भी समाप्त की जाए। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो हिंदी केवल एक दिन के लिए नहीं, एक सप्ताह के लिए नहीं, तो ये हमारे जीवन का एक अभिन्न अविभाज्य हिस्सा बनना चाहिए। ऐसे हमारे प्रयास होने चाहिए। दोस्तों, इसी के साथ हम हिंदी भाषा के बारे में कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश की है। उम्मीद करते हैं कि यह हिंदी का छोटा सा हिस्सा आपको समझ में आया है। साथ साथ में यहाँ आपको हिंदी दिवस के अवसर पर हार्दिक शुभकामना शुभकामनाएं देते हैं और यही रुकते हैं।